Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की pick a card reading है और आज हमारा टॉपिक है क्या वो आपसे सच्चा प्यार करते हैं, dotheytrulyloveyou। ये हमारा आज का टॉपिक है। सो रिगार्डलेस आपकी क्या सिचुएशन है आपके पार्टनर के साथ, ये रीडिंग सबके लिए ओपन है और बिल्कुल timeless है। जब भी आपकी नज़र से गुजरेगी आपका उस वक्त का मैसेज होगा। सो, शुरुआत से पहले मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, आपकी फाइनल डेस्टिनेशन सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है। सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, थैंक यू सो मच आप सबके प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. So अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर, आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। इसके अलावा जनवरी 2023 की लव प्रेडिक्शन मैंने कर दी है। सो अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी है, आप देख लीजिए। मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाएं और मंथली रीडिंग्स में जब आप जाएंगे तो आपको मिल जाएगी वो वीडियो। सो हो सकता है कि उसमें कुछ ना कुछ आपके लिए हेल्पफुल हो, सो वो आप लोग ज़रूर देखिएगा। सो अब हम शुरू करते हैं। आपके पास तीन ऑप्शंस हैं। ऑप्शन नंबर वन है king of cups, option number two king of wands and option number three king of pentacles. देख लीजिए वन टू थ्री, तीनों के टाइम स्टैम्प्स डिस्क्रिप्शन में हैं। स्किप करके आप अपना आंसर देख सकते हैं। अगर आप दो देखना चाहते हैं, तीनों देखना चाहते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। जैसे आपकी इंटुइशन आपको गाइड करती है वैसे आपने सिलेक्शन करनी है। मैं स्टार्ट करूंगी ऑप्शन नंबर वन से। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर वन यानी कि किंग ऑफ कप्स सेलेक्ट किया था, ये आपकी रीडिंग है और हम देखेंगे कि क्या वो वाकई आपसे प्यार करते हैं, सच्चा प्यार करते हैं। सबसे पहले हम आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी देखेंगे। सो सिक्स कार्ड्स होंगे आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी के लिए। लेट्स सी। सबसे पहले हमारे पास है commitment. So maybe you are looking for commitment. फिर है बिट्रेयल। सो आपको लगता है कि आपके पर्सन ने आपको चीट किया है, आपको धोखा दिया है। फिर हमारे पास है लेट गो। सो मे बी आप लेट गो करना चाहते हैं, भुलाना चाहते हैं, बट आप फिर भी कंफ्यूज्ड हैं for whatever reason and you are trying hard. आपके मन में अभी भी कहीं ना कहीं ख्वाहिश है कि शादी हो जाएगी, wedding, you know with the wedding card, commitment हो जाएगी। सो, इसलिए आप शायद लेट गो नहीं कर पा रहे हैं बिकॉज दिल में कहीं ना कहीं अभी भी होप है। सो, बड़े ही क्लियर मैसेजेस हैं और बड़े ही स्पेसिफिक, ज़रूरी नहीं है कि सबके साथ मैच करें, बट ये ओवरऑल कुछ मैसेजेस हैं। अब हम ये देखते हैं कि क्या ये इंसान आपसे सच्चा प्यार करते हैं या नहीं। dotheytrulyloveyou?
truly truly वो आपसे प्यार करते हैं या नहीं, सच्चा प्यार आपसे करते हैं या नहीं, क्या है उनकी ट्रू ट्रू फीलिंग्स आपके लिए। लेट्स सी क्या वो आपसे सच्चा प्यार करते हैं या नहीं। सबसे पहले हमारे पास है सिक्स ऑफ सोर्ड्स। सो मुझे लगता है कि जैसे यहाँ पर मूविंग ऑन की एनर्जी है, आपने मूव ऑन किया है या आपके पर्सन ने मूव ऑन किया है। थ्री ऑफ कप्स, कुछ लोगों के लिए ये फ्रेंडशिप सिचुएशन हो सकती है। King of wands, two of cups, okay. और बॉटम ऑफ द डेक पर हमारे पास है सेवन ऑफ सोर्ड्स। सो हो सकता है कि आप लोग सिर्फ फ्रेंड्स थे, लेकिन ये इंसान आपसे प्यार हमेशा से करते थे और बहुत ज़्यादा डीपली आपसे अटैच थे। ये बहुत कम लोगों के लिए मैसेज है, सबके लिए नहीं है। सो, यहाँ पर Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio, Libra, Gemini, Aquarius, ये स्टार साइंस हैं। लेकिन मैं हमेशा आपसे कहती हूँ रिगार्डलेस ऑफ स्टार साइंस, अगर एनर्जी आपसे मैच होती है तो बिल्कुल आपकी ही रीडिंग है। सो, क्या ये इंसान आपसे प्यार करते हैं या नहीं? I do feel with two of cups, king of wands, ये इंसान आपसे बहुत प्यार करते हैं, लेकिन द प्रॉब्लम इज़ कि ये अपना प्यार जताना इनको नहीं आता है या क्लियरली एक्सप्रेस करना नहीं आता है। ये इंसान बहुत पैशनेट हैं ज़िंदगी के बारे में, वैसे एक बड़े एनर्जेटिक इंसान, बड़े कॉन्फिडेंट इंसान लग रहे हैं, बट आई फील के जो इनकी डीप फीलिंग्स और इमोशंस होती हैं <clears throat> इमोशंस होते हैं, उनको ये एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं, आपको नहीं बता पाते हैं। सो बहुत सी चीज़ें इनके बारे में शायद आपसे हिडन है और इसके बहुत से रीजंस हो सकते हैं। मे बी एक नया कनेक्शन है, अभी आप लोग एक्सप्लोर कर रहे हैं, या वैसे ही ये इंसान बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव नहीं है, बहुत कुछ ये इंसान कम्युनिकेट नहीं करते हैं। सो एक कम्युनिकेशन गैप आप लोगों के दरमियान हो सकता है, because I feel seven of swords के साथ कि काफ़ी सारी चीज़ें आप इनके बारे में नहीं जानते, इनके अंदर काफ़ी कुछ है जो शायद उन्होंने छुपाया नहीं है बट कभी जिक्र नहीं किया कुछ बातों का उन्होंने कभी। सो आई डू फील कि यहाँ पर मूविंग ऑन किया, वॉकिंग अवे की एनर्जी है एक, कि शायद आप दोनों ने, आप दोनों के दरमियान इस वक्त सेपरेशन चल रही है या किसी ना किसी तरह से डिस्टेंस आया हुआ है जिसे ये इंसान ख़त्म करना चाहते हैं। हम देखते हैं कि ये सेवन ऑफ सोर्ड्स क्या है, ये सेवन ऑफ सोर्ड्स यहाँ पर क्यों है, ये क्या छुपा रहे हैं आपसे। Eight of wands, so yes, बहुत सी बातें हैं आई फील, ये कम्युनिकेशन के हवाले से भी है, ट्रैवल के हवाले से भी हो सकता है, बट आई फील के uh, ये कम्युनिकेशन है कि बातें हैं कुछ जो ये इंसान आपको नहीं बताते हैं, या जितना पैशन और जितना प्यार उनके दिल में आपके लिए है शायद उतना वो आपसे एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं। And with two of cups ये एक म्यूचुअल कनेक्शन है। मुझे ये वन साइडेड सिचुएशन नज़र नहीं आ रही है। आई डू फील के जितना प्यार आपके दिल में उनके लिए है उतना ही उनके दिल में भी है, बट द प्रॉब्लम इज़ कि ये इंसान एक्सप्रेसिव नहीं है एंड मे बी समटाइम्स उनके साथ ये बैड लक वो समझते हैं कि शायद है कि जब वो अपना प्यार एक्सप्रेस करना चाहते हैं उनसे हो नहीं पाता है, या वो जब कुछ अच्छा करने जा रहे होते हैं तो चीज़ें ख़राब हो जाती हैं।
बट ये इंसान dotheytrulyloveyou, उन्हें आपसे सच्चा प्यार है, लेकिन ये इंसान एक्सप्रेसिव नहीं है, क-, बता नहीं पाते हैं, एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं कि वो कैसा आपके लिए फ़ील करते हैं। सो इस वक्त अगर आप लोगों के दरमियान सेपरेशन है, आप में से किसी ने वॉक अवे किया है, ये इंसान वापस आना चाहते हैं, ये इंसान ट्रैवल के बारे में सोच रहे हैं, <clears throat> ये इंसान आपको कुछ ऐसा बताने के बारे में सोच रहे हैं जो पहले उन्होंने आपको नहीं बताया। अब ये डिपेंड करता है क्योंकि ये रीडिंग बहुत से लोग देख रहे हैं, हो सकता है कि वो अपनी फीलिंग्स बताना चाह रहे हों, हो सकता है कि उनकी लाइफ में कोई और प्रॉब्लम चल रहा हो वो बताना चाह रहे हों, हो सकता है आपसे सुलह सिर्फ करना चाह रहे हों, यू नो। सो ये डिपेंड करता है, हर इंसान की सिचुएशन अपनी एक यूनिक सिचुएशन है। सो ये डिपेंड करता है कि आपके लिए ये कम्युनिकेशन क्या हो सकती है। बट मेन एक चीज़ मुझे यहाँ पर ये नज़र आ रही है कि ये इंसान कम्युनिकेट करना चाह रहे हैं। बट लेट्स सी कोई हिंट, <clears throat> ये इंसान क्या कम्युनिकेट करना चाह रहे हैं आपसे। सो कुछ बात करना चाहते हैं ये इंसान, बहुत पैशनेट हैं आपके लिए, बहुत प्यार है उनके दिल में आपके लिए, चाहे जो मर्ज़ी इस वक्त आपकी सिचुएशन है, बट आई फील कि ये इंसान आपसे प्यार करते हैं। लेट्स सी ये क्या कम्युनिकेट करना चाहते हैं आपसे। <clears throat> We have adjacent possibilities and number 22 yin and yang, और ये है नंबर 24। <clears throat> सो आप देखें कि हमारे पास 2 ऑफ कप्स है और ये यिन एंड यांग भी आ गया है हमारे पास। सो ये ट्विन फ्लेम सोलमेट एनर्जी हो सकती है, लेकिन रिगार्डलेस ऑफ लेबल्स ये एक बड़ा आप कह लें कि सिग्निफिकेंट कनेक्शन हो सकता है। सो मे बी ये इंसान आपको ये बताना चाहते हैं, कम्युनिकेट करना चाहते हैं कि वो आप दोनों के बारे में सीरियस हैं। मे बी ये इंसान फाइनली एक्सप्रेस करना चाहते हैं कि वो आपके साथ अपनी पूरी ज़िंदगी बिताना चाहते हैं और वो देख रहे हैं कि क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं आगे के लिए, फ्यूचर के लिए, हम क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते हैं, कैसे प्रोसीड कर सकते हैं, कैसे आगे बढ़ सकते हैं। सो मे बी कुछ सीरियस इश्यूज़ के ऊपर फाइनली ये इंसान आपसे बात करने के लिए रेडी हैं और पहले शायद वो नहीं थे इतने एक्सप्रेसिव जैसा मैंने कहा, बट ये इंसान अब आपसे कम्युनिकेट करना चाहते हैं आगे के बारे में। लेट्स सी और क्या फील करते हैं आपके लिए और क्या कम्युनिकेट करना चाहते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट कम्युनिकेशन ये इंसान आपके साथ करना चाहते हैं बिकॉज दे फील कि आप, आप, अ, उनका परफेक्ट मैच हैं, आप दोनों यू नो एक दूसरे की ज़िंदगी में मिसिंग पीस हैं, आप एक दूसरे को कंप्लीट करते हैं, उन्हें ये फील होता है आपके लिए। सो ये इंसान आपसे ट्रूली प्यार करते हैं और आप तक ये कन्वे करना चाहते हैं कि वो इस कनेक्शन के बारे में और आपके बारे में सीरियस हैं। All that glitters and unfinished symphony, इसका नंबर 16 है और इसका नंबर 10 है। सो आई फील के, अम, एक बड़ा स्पेसिफिक मैसेज आ रहा है कि अगर आपके पर्सन आपको छोड़कर कहीं और गए, कुछ और उन्होंने चूज़ किया, वो आपको ये बताना चाहते हैं कि, अ, उन्होंने गलत चॉइस ली, उनका डिसीजन गलत था और वो आपके पास वापस आना चाहते हैं। वो जो उनको ग्लिटर लग रहा था, वो जो उनको एक अच्छी चीज़ लग रही थी, आपसे बेहतर अगर कुछ लग रहा था, वो नहीं था आपसे बेहतर, वो सिर्फ एक एक दिखावा था, you know, और ये जो आपके साथ उनकी स्टोरी, उनकी लव स्टोरी अनफिनिश्ड रह गई, वो इसे कंप्लीट करना चाहते हैं, इसे अधूरा नहीं छोड़ना चाहते हैं और आपके बिना भी उन्हें बहुत ज़्यादा अधूरा फील होता है। सो, इसका ये भी मतलब है कि मे बी इस वक्त आप लोग सॉन्ग्स के थ्रू कनेक्टेड हैं, कोई सिंगर भी हो सकता है, किसी की आवाज़ बहुत अच्छी हो सकती है। सो I feel कि जैसे ये एक बहुत स्पेसिफिक मैसेज कुछ लोगों के लिए आ रहा है, बट आई ऑल्सो फील जो दूसरा मैसेज बहुत से लोगों के लिए आ रहा है वो ये कि आप आप डिफरेंट हैं, आप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, आप उनके लिए अबंडेंस हैं, uh, बिल्कुल इस तरह से you know एक बहुत अबंडेंट अपॉर्चुनिटी जिसके साथ ग्रो करने के बहुत से चांसेस हैं, पॉसिबिलिटीज़ हैं और आपके साथ you know आपके बिना उनको बहुत ज़्यादा अधूरा फील हो रहा है। सो दे रियली फील कि आप उन्हें कंप्लीट करते हैं। वही बात यिन एंड यांग वाली आ गई कि उनको फील होता है कि आपके बिना वो अधूरे हैं। सो ये इंसान आप तक ये कन्वे करना चाहते हैं, आपको ये बताना चाहते हैं और उनको फील होता है डीप डाउन कि वो आपके बिना अधूरे हैं और आप उन्हें कंप्लीट करते हैं। So it's not a bad thing. बहुत से लोग कहते हैं कि हम अपने आप में पूरे होते हैं, कंप्लीट होते हैं, बट हर चीज़ इस दुनिया में पेयर की शक्ल में है और हर इंसान का एक you know partner होता है, हर इंसान का एक पेयर होता है एंड इट्स नथिंग रॉन्ग कि कोई आपको कंप्लीट कर रहा है इस सेंस में, क्योंकि हर चीज़ दुनिया की पेयर की शक्ल में है, you know. So we have, oh my God, true love. <laughs> हमारा क्वेश्चन भी ये है आज का कि क्या वो ट्रूली आपसे प्यार करते हैं या नहीं, सच्चा प्यार करते हैं या नहीं। So yes, this is the romance of a lifetime, this is true love. और फिर है हमारे पास हीलिंग फैमिली इश्यूज़। सो हो सकता है लिटरली आपके पर्सन के कुछ फैमिली इश्यूज़ हैं जिनको वो हील कर रहे हैं, बट इसका मतलब ये भी है कि आप उनके लिए फैमिली हैं और आपके साथ उनका जो भी इशू चल रहा है उसे वो हील करना चाहते हैं, बिकॉज़ वो आपको अपना ट्रू लव समझते हैं, आपको अपना वन एंड ओनली समझते हैं और वो आपके साथ you know आगे की ज़िंदगी बिताना चाहते हैं, बहुत सीरियस हैं आपके बारे में। सो ये इंसान ट्रूली आपसे प्यार करते हैं। लेट्स सी व्हाट मोर. हमारे क्वेश्चन का आंसर तो शुरू में ही हमें मिल गया था और कितनी स्ट्रॉन्ग कंफर्मेशन आ गई है with this true love card. इस रीडिंग की वाइब शुरू से ही बहुत अच्छी थी बिकॉज आप लोगों ने ये किंग ऑफ कप्स सेलेक्ट किया था। सो ये ट्रू जेन्युइन लव का कार्ड है, बट इसमें ट्रू लव का कार्ड भी आ गया। So we have treasure your loved ones number ten. So ये इंसान आपको प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, इस प्यार को, इस कनेक्शन को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, नहीं चाहते कि किसी की नज़र लगे या ये कनेक्शन फेल हो। And then we have demonstrate love number 48, find out what is important to those you love and act on it. So I feel कि जैसे आपके पर्सन के लिए बड़ा मैटर करती हैं ये सारी चीज़ें कि आपको क्या पसंद है, क्या पसंद नहीं है, So they really want to act on it यानी जो चीज़ें आपको पसंद हैं वो आपके लिए वो करना चाहते हैं, जो चीज़ें आपको नहीं पसंद वो अपनी ज़िंदगी से उन चीज़ों को निकालना चाहते हैं। सो आई रियली फील कि ये इंसान एक जेन्युइन एफ़र्ट करना चाहते हैं इस कनेक्शन के लिए और आपके लिए, आपको हासिल करने के लिए, आपका प्यार पाने के लिए, आपकी सपोर्ट, बिकॉज दे फील कि ये उनकी ज़िंदगी का एक बड़ा सिग्निफिकेंट कनेक्शन है जिसे वो खोना नहीं चाहते हैं। And this is true love. और ये भी हो सकता है <clears throat> कि ट्रू लव पर एतबार आपकी वजह से उन्हें आया, मे बी उन्हें नहीं बिलीव था कि ट्रू लव अब एग्जिस्ट करता है दुनिया में या नहीं, बट आपके आने से उन्हें ये यकीन हुआ कि यस ट्रू लव एग्जिस्ट करता है और ये इंसान ट्रूली आपसे प्यार करते हैं। और उनके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है जानना कि आपको क्या पसंद है और क्या पसंद नहीं है। सो yes, ये इंसान आपसे ट्रूली प्यार करते हैं, सच्चा प्यार करते हैं। सो, इस पर लिखा है the past is now behind you, release it and embrace new possibilities. A new path is now available to you. Follow it with faith. So I feel कि ये इंसान एक नया स्टार्ट चाहते हैं आपके साथ, अगर आप लोग इस वक्त साथ नहीं हैं, बट uh, अगर उनके पास्ट में कुछ नेगेटिव था वो उसको रिलीज़ करना चाहते हैं, या आप दोनों के दरमियान अगर कुछ हुआ, कोई भी नेगेटिव एक्सपीरियंस, उसको रिलीज़ करना चाहते हैं। और इस पर लिखा है only time will tell. So time पर छोड़ दीजिए, टाइम हर चीज़ क्लियर कर देगा आपके लिए, टाइम हर चीज़ हील भी कर देता है, टाइम से हर चीज़ रिवील भी हो जाती है। सो यू नो टाइम देंगे जब आप चीज़ों को तो बहुत कुछ आपके सामने क्लियर होगा। Wow. And with time maybe आपको ये भी रियलाइज़ होगा कि ये इंसान ट्रूली आपसे प्यार करते हैं। सो, दो और कार्ड्स हम आपके लिए लेंगे, फिर हम आपके येस और नो क्वेश्चन पर आएंगे। सो, इसके ऊपर लिखा है इट्स अप टू यू और फिर है choose a new direction. So अगर आप मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं तो आपको कुछ डिफरेंट करने की ज़रूरत है। अगर आपको डिफरेंट रिजल्ट चाहिए आ, अपनी ज़िंदगी में, आपको अपना फोकस शिफ्ट करने की ज़रूरत है। अगर आप बहुत ज़्यादा फोकस अपने पार्टनर पर रख रहे हैं, आपको थोड़ा बैलेंस करके चलने की ज़रूरत है, आपको डिफरेंट डायरेक्शन चूज़ करने की ज़रूरत है। And it's totally up to you. आप इस सारी सिचुएशन में जो भी फैसला करेंगे आपको सपोर्ट मिलेगी यूनिवर्स की, डिवाइन की, यू नो। सो ये टोटली आपका डिसीजन है कि आप अपनी ज़िंदगी में क्या करना चाहते हैं। आपकी फ्री विल है और आपको उसमें सपोर्ट मिलेगी। So it's totally up to you. So अब हम आपके येस और नो क्वेश्चन पर आने लगे हैं। आप फोकस करें अपने क्वेश्चन पर और हम देखते हैं कि आपका आंसर क्या है। सो लेट्स स्टार्ट. साथ हम आपके लिए लेटर्स और नंबर्स देखेंगे। आपका नेम इनिशियल, आपके पार्टनर का, किसी का पूरा नाम भी आ सकता है, life path number, house number, car number.
सो लेट्स सी, हमारे पास है W G O, it's definitely, so ये एक येस है, big big yes, it's definitely आपका आंसर। <clears throat> सो हमारे पास है एस, फिर है हमारे पास I J E H nine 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 E U eleven eleven H E G three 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 one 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 L H U I eight L G three three E number two O, इसको आप ज़ीरो भी कह सकते हैं, M I T Z and S. So ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए कैसे आपसे रेजोनेट करते हैं। और ये आपकी रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर टू यानी कि किंग ऑफ वॉन्ड्स सेलेक्ट किया था, ये आपकी रीडिंग है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन आपसे सच्चा प्यार करते हैं या नहीं, उनकी ट्रू ट्रू फीलिंग्स क्या हैं। सबसे पहले हम आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी देखेंगे और सिक्स कार्ड्स होंगे आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी के लिए। ये बड़े रैंडम मैसेजेस होते हैं, ज़रूरी नहीं है कि सबके साथ रेजोनेट करें, बट लेट्स सी आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी क्या है। हमारे पास है कॉम्प्रोमाइज़, फिर है हमारे पास अननोन। सो मे बी आपको यहाँ पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ करने की ज़रूरत है, चीज़ें आपके लिए अननोन है, आप नहीं जानते किस डायरेक्शन में ये कनेक्शन जा रहा है। ट्रांसफॉर्मेशन, सो मे बी ये ट्रांसफॉर्मेशन चल रही है आपकी पर्सनल ग्रोथ। फिर है हमारे पास सर्विस, कोई लिटरली सर्विस में हो सकता है, यानी आर्मी में, पुलिस में, कुछ भी इस तरह से। फिर है हमारे पास मैनिफेस्टेशन, सो आप शायद मैनिफेस्ट कर रहे हैं आप अपने पार्टनर को, and then ask for help, and maybe आपको हेल्प की ज़रूरत है, या आपके पर्सन को स्पिरिचुअल हेल्प की या गाइडेंस की ज़रूरत है, या मशवरे की ज़रूरत है, या आपको मशवरे की ज़रूरत है। सो, इस सिचुएशन में कुछ ना कुछ आपके लिए कॉम्प्लिकेटेड है, कुछ ना कुछ आ, कुछ ना कुछ आपके लिए अननोन है, जिसकी वजह से आपको लगता है कि आपको हेल्प की ज़रूरत है, आपको समझ में नहीं आ रहा कि ये चीज़ें किस डायरेक्शन में जा रही हैं। सो, देखते हैं कि ये इंसान आपके लिए ट्रूली ट्रूली कैसा फील करते हैं, क्या ये आपसे सच्चा प्यार करते हैं या नहीं, क्या ये वाकई आपसे प्यार करते हैं या नहीं।
So let's start. क्या ये इंसान वाकई ही आपसे प्यार करते हैं या नहीं? So we have the Devil, Seven of Cups, Justice, Eight of Wands. Bottom of the deck पर we have Five of Swords. So मुझे डेफिनेटली फील हो रहा है कि आप लोग साथ नहीं हैं, आप लोग साथ नहीं हैं। सो ये सेपरेशन वाला पाइल है, ये नो कॉन्टैक्ट वाला पाइल है और बड़ा ही कॉम्प्लिकेटेड पाइल है। Um, सो यहाँ पर एरीज, लियो, सैजिटेरियस है, लीब्रा, जेमिनाई, एक्वेरियस, सारी ही एनर्जीज़ हैं। कैप्रिकॉर्न बहुत स्ट्रॉन्ग है, लीब्रा बहुत स्ट्रॉन्ग है, uh, यस, सारे ही स्टार साइंस हैं। सो मैं हमेशा आपसे ये कहती हूँ, रिगार्डलेस ऑफ स्टार साइंस, अगर एनर्जी आपसे मैच होती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। सो आई रियली फील कि या तो यहाँ पर कोई कनेक्शन नहीं है और अगर था भी तो ख़त्म हुआ हुआ है इस वक्त, और आप लोग बिल्कुल भी पीसफुल एनर्जी में नहीं हैं, ये इंसान भी पीसफुल एनर्जी में नहीं है, आप लोग लविंगली कनेक्ट कर ही नहीं रहे हैं। ये भी हो सकता है कि ये इंसान बहुत इन एंड आउट हैं, कभी सदियों में एक मैसेज आ जाता है और कभी नहीं करते हैं आपसे बात, कुछ इस तरह का कनेक्शन भी ये हो सकता है। बट मुझे कुछ ना कुछ इसमें आ, ये नज़र आ रहा है कि ये इंसान बहुत स्टक हैं अपनी ज़िंदगी में, अपनी लाइफ में एक बड़े ही कंफ्यूजिंग फ़ेज़ में हैं या किसी टॉक्सिक जगह पर स्टक हैं ये इंसान, और इनको लगता है कि ये कभी भी आपके साथ इंसाफ नहीं कर सकते हैं, कभी आपके लिए ज़िंदगी में यू नो हैप्पीनेस नहीं ला सकते हैं, आपकी ज़िंदगी में क्वालिटी ऐड नहीं कर सकते हैं और सिर्फ आपकी ज़िंदगी में परेशानी लेकर आएंगे, इसलिए आप दोनों का एक दूसरे से दूर रहना बहुत ज़रूरी है। सो आई क्लियरली फील कि जैसे <clears throat> मुझे यहाँ पर love to be very honest नज़र नहीं आ रहा है। हो भी सकता है कि इनके दिल में आपके लिए थोड़ी सी फीलिंग्स हों, बट फॉर what ever reason ये इंसान उन उन फीलिंग्स को ख़त्म करना चाहते हैं, बिकॉज दे फील कि वो आपकी ज़िंदगी में क्वालिटी ऐड नहीं कर सकते, उनकी ज़िंदगी में बहुत मसाइल हैं, उनकी ज़िंदगी में कोई टॉक्सिसिटी है, कुछ ना कुछ ऐसा है जिस पे जिसमें वो बाउंड हैं, जिसको वो छोड़ नहीं सकते, जिसको वो ख़त्म नहीं कर सकते हैं, और उनको कोई रास्ता भी नज़र नहीं आ रहा कि वो उस सिचुएशन में से निकल कर आपके साथ एक बैलेंस कनेक्शन कैसे बनाएं, आपके साथ इंसाफ कैसे करें, उनको नहीं समझ में आ रहा। वो करना चाहते हैं, आपके साथ फेयर होना चाहते हैं, दे रियली फील कि आपके साथ फेयर सिचुएशन यही होगी कि वो आप आपकी ज़िंदगी से चले जाएं, बिकॉज़ वो आपकी ज़िंदगी में खुशी नहीं ला सकते हैं। और वो इस बात पर बड़े अपसेट भी हैं कि वो आपकी ज़िंदगी से निकल जाएं। ये बात भी उन्हें बहुत ज़्यादा टॉर्चर करती है, बहुत ज़्यादा परेशान करती है।
तो आई रियली फील कि ये इंसान बहुत ज़्यादा परेशान एनर्जी में है और कंफ्यूज्ड एनर्जी में है। दे रियली डोंट नो कि मुझे क्या करना है, यू नो। और कंफ्यूज इसीलिए हैं कि मे बी उनके दिल में आपके लिए कुछ फीलिंग्स हैं, कुछ ना कुछ आपके लिए उनके दिल में है जो आपकी तरफ उन्हें खींचता है। आई डोंट नो कि वो लव है या क्या फीलिंग है, बट कुछ ना कुछ वो आपके लिए फील करते हैं <clears throat> बट कंफ्यूज्ड हैं अपनी फीलिंग्स के बारे में भी, और ओवरऑल उनकी ज़िंदगी में भी कुछ है जो वो शायद आपसे शेयर नहीं कर सकते और जिसकी वजह से वो आपके साथ रह भी नहीं सकते हैं। सो दे रियली फील कि आपके साथ बड़ा अनफेयर होगा अगर वो आपको इस टॉक्सिक और कंफ्यूजिंग सिचुएशन में रखें। सो बेहतर यही होगा कि वो आपसे दूर रहें, ये इंसान ये फील करें। सो लेट्स सी क्या हो सकता है उनकी ज़िंदगी में ऐसा जो वो इस तरह से बिहेव कर रहे हैं, आपसे दूर क्यों रहना चाहते हैं, क्या है उनकी फीलिंग्स आपके लिए, उनकी फीलिंग्स क्या हैं आपके लिए। <clears throat> सो, हमारे पास patience and angel of love, wow. So ये यही कार्ड पेशेंस का पहले आया था, मैंने फिर से शफल किया और फिर यही कार्ड आ गया। सो आई रियली फील कि जैसे आप उनकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा लव लेकर आए हैं। एक बड़ा ही स्पेसिफिक मैसेज आ रहा है वो ये कि देखिए हमारे पास है डेविल कार्ड और ये है angel of love. So I feel कि जैसे वो लिटरली ये सोचते हैं कि वो बिल्कुल उनकी ज़िंदगी एक डेविल वाली एनर्जी है उनकी ज़िंदगी में, एक डार्कनेस में है, और आप बिल्कुल एक एंजल ऑफ लव, एक बहुत प्योर सोल हैं और आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिव वाइब्स हैं आपकी। <clears throat> सो, आप दोनों का मैच, आप दोनों का मिलना बड़ा मुश्किल है बिकॉज़ वो अपनी ज़िंदगी के एक बिल्कुल डिफरेंट और डार्क फेज़ में हैं और आप ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी की तरफ, लाइट की तरफ, होप की तरफ हैं। वो ये भी सोचते हैं कि आप उनकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा लाइट और पॉजिटिविटी लेकर आए, बिल्कुल एक एंजल ऑफ लव ही हैं आप उनके लिए। बट दे रियली फील कि वो शायद आपके लिए रेडी नहीं है, वो इस कनेक्शन के लिए रेडी नहीं है और मे बी बहुत टाइम हो जाएगा, बहुत आपको पेशेंट रहना होगा, बहुत सब कॉम्प्रोमाइज़, इसीलिए कॉम्प्रोमाइज़ का कार्ड आया था, बहुत सा कॉम्प्रोमाइज़, बहुत सी बर्दाश्त आपको अपने अंदर लानी पड़ेगी उनके साथ चलने के लिए। एंड दे फील कि ये आपके साथ अनफेयर होगा अगर वो आपको इस सिचुएशन में डालेंगे। So this is the thing, उनकी ज़िंदगी में कुछ बहुत ज़्यादा डार्कनेस है <clears throat> जिसकी जिसमें वो आपको ड्रैग नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि वो ये सोचते हैं कि ये आपके साथ अनफेयर होगा, बिकॉज़ आपका कोई कसूर नहीं है कि आप आ, उनके साथ इस डार्कनेस में आएँ। वो आपको ड्रैग नहीं करना चाहते अपनी डार्कनेस में। आई डोंट नो कि ये क्या डेविल एनर्जी है, आई डोंट नो, ये आपको पता होगा, सो इसलिए मैं उसकी डिटेल में नहीं जा रही हूँ। We have serendipity and then unfinished symphony. So I really feel कि जैसे वो ये सोचते हैं कि कोई मिरेकल ही होगा जो आप दोनों को मिलाएगा।
You know, uh, उनकी नज़र में मिरेकल होना एक बहुत मुश्किल चीज़ है। वैसे भी नॉर्मली भी आजकल लोग यही सोचते हैं कि मिरेकल होना एक बहुत मुश्किल चीज़ है और ये जो कहानी है आप लोगों की अधूरी ही रह जाएगी, आप दोनों यू नो, uh, इसको कंप्लीट नहीं कर पाएंगे, आप, आपकी ये स्टोरी अनफिनिश्ड रह जाएगी। सो दे रियली फील कि कुछ मिसिंग है ज़िंदगी में, कुछ अनफिनिश्ड है, कुछ अनफिनिश्ड बिजनेस है आपके साथ, जैसे कुछ चीज़ें जो अनकही रह गईं, कुछ ऐसा भी है जो वो आपसे कह नहीं सके कभी। सो उन्हें बड़ा एक फ़ील होता है कि काश उन्होंने कुछ ये कह दिया होता आपसे, बट शायद यही बेहतर था कि वो नहीं कह सके, क्योंकि फिर तकलीफ़ और ज़्यादा होनी थी अगर वो, वो सारी बातें आपसे कह देते। सो लेट्स सी ये इंसान और क्या फ़ील करते हैं आपके लिए। सो मैं इसे लव का नाम आई डोंट नो दे भी सकते हैं। आ, हो सकता है कि उनके दिल में ट्रू फीलिंग्स आपके लिए थीं, लेकिन फॉर वट एवर रीज़न ये इंसान आपके साथ फुल पोटेंशियल तक इस कनेक्शन को एक्सपीरियंस नहीं कर पाए हैं और नहीं कर सकते हैं। It's very difficult. We have honeymoon and attraction, so maybe attraction थी बहुत ज़्यादा, प्यार उतना ज़्यादा नहीं था, अट्रैक्शन थी काफ़ी ज़्यादा। एंड आई ऑल्सो फील कि मे बी आप इन्हें अपनी ज़िंदगी में अट्रैक्ट कर रहे हैं, मैनिफेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि मैनिफेस्टेशन का कार्ड भी आया था। एंड ये जो हनीमून कार्ड है, um, आई फील कि ये, uh, सिक्स ऑफ सोर्ड्स है, जो समटाइम्स मूविंग ऑन की एनर्जी भी होती है। सो आई फील कि जैसे ये इंसान मूव ऑन कर चुके हैं आपसे और अपने आप को डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं और चीज़ों में इंडल्ज कर रहे हैं, मे बी ट्रैवल कर रहे हैं या ट्रैवल कर चुके हैं कहीं, आ, ताकि वो इन यादों में से निकल आएँ जो उनकी आपके साथ हैं। वैसे तो मुझे बहुत ज़्यादा मेमोरीज़ भी आप लोगों की नहीं दिखाई दे रही हैं एक साथ। आई फील के <clears throat> उनकी ज़िंदगी में कुछ बहुत ज़्यादा टॉक्सिसिटी है। मुझे बस यही मैसेज बार बार रिसीव हो रहा है कि वो आपके साथ नहीं रह सकते हैं, फॉर वट एवर रीज़न आपके साथ उनका कनेक्शन यू नो आगे बढ़ नहीं सकता है। बट ये इंसान कभी कभार आपकी तरफ एक पुल महसूस करते हैं, कभी कभार आपको बहुत डीपली याद करते हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एक फीलिंग आती है उनके दिल में आपको लेकर, but they, they don't do anything about it. We have the only thing that is real is love. Number 7, shift your focus back to love. So with this card I feel कि जैसे वो ये फील करते हैं कि उनकी ज़िंदगी में वाहिद आप एक बहुत प्योर इंसान आए जिसने उन्हें ट्रूली बहुत ज़्यादा प्यार <clears throat> देना चाहा या दिया, और आपके अलावा शायद उनसे कोई रियल में मोहब्बत नहीं करेगा। सो यहाँ पर बात ज़्यादा आपकी मोहब्बत की हो रही है। आई फील कि आपने उनसे बहुत सच्चा प्यार किया जिसे उन्होंने एक्नॉलेज किया है, जिसे उन्होंने अंडरस्टैंड किया है, बट वो बदले में आपके लिए कुछ कर नहीं पाए विद जस्टिस। यहाँ पर स्केल्स बैलेंस नहीं थे। सो मुझे ये चीज़ नज़र आ रही है। And then focus on love, look for the good in everyone, और यहाँ पर shift your focus back to love आ रहा है। सो आई रियली फील कि जैसे वो आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं समटाइम्स।
बहुत ज़्यादा सोचते हैं और यही सोचते हैं कि आपने उन्हें बहुत ज़्यादा प्यार दिया। सो, ऐसा नहीं है कि ये एहसान फरामोश हैं या वो भूल गए आपकी मोहब्बत को। दे फील कि आपने उनसे बहुत सच्चा प्यार किया है और जो प्यार आप उनकी ज़िंदगी में लेकर आए वो कभी उनसे कोई और नहीं करेगा। मे बी वो ये सोचते हैं कि वो एक बहुत बुरे इंसान हैं, डेविलिश किस्म के, आ, बहुत ही रूड इंसान हैं या बहुत ही एग्रेसिव है, उनके साथ कोई ज़िंदगी गुजार नहीं सकता है। और शायद आप ही वो इंसान थे जिसने उन्हें बहुत अनकंडीशनल प्यार दिया और आपका प्यार बड़ा रियल था और इतना रियल प्यार उनसे कभी कोई कर नहीं सकता है। सो आई फील कि it's all about your love. <clears throat> आपने बहुत सच्चा प्यार उनसे किया और वो बदले में उतना प्यार आपको दे नहीं सके। प्यार शायद उन्हें भी था आपसे, बट आपका ज़्यादा था, आपकी एफर्ट ज़्यादा थी। सो यहाँ पर कहानी ज़रा उलट है। आ, आपने उनसे बहुत सच्चा प्यार किया बट वो उतना आपके लिए नहीं कर पाए। सो ये तो बड़ा इंटरेस्टिंग हो गया। लेट्स सी व्हाट मोर। इस पर लिखा है embrace through each other you find the missing pieces. So maybe आप दोनों एक दूसरे को इंस्पायर करने के लिए आए थे एक दूसरे की ज़िंदगी में। मे बी आप उन्हें ये सिखा कर चले गए कि यस, इस दुनिया में रियल लव होता है, ट्रू लव लोग करते हैं एक दूसरे से मोहब्बत इस दुनिया में। आपने उन्हें ये सिखाया और उन्होंने शायद आपको ये सिखाया कि जब कहीं से प्यार ना मिल रहा हो फिर भी आप प्यार दे सकते हैं। अनकंडीशनल लव करना शायद उन्होंने आपको सिखाया कि उनकी सारी बैड हैबिट्स, हर चीज़ जानते बूझते हुए भी आपने उनसे मोहब्बत की। सो आई फील कि it's a very deep connection जिसे आप दोनों ही कभी नहीं भूल सकेंगे और इसको आप एम्ब्रेस करें और ग्रेटफुल रहें एक्सपीरियंस के लिए, बिकॉज़ कुछ ना कुछ यहाँ पर आपको एक्सपीरियंस करने को मिला है, कुछ ना कुछ सीखने को मिला है। A message for you. Oh my God, I'm thinking of you this very moment. Your love fills me with light. I love you. Okay, so ये इंसान आपसे प्यार करते थे, करते हैं और इस वक्त जब आप ये रीडिंग देख रहे हैं वो आपके बारे में सोच रहे हैं। सो ये आपके बारे में बहुत डीपली सोचते हैं, बट आई फील वही बात है कि जितना आपने सच्चा प्यार किया उतना नहीं आपको दे पाए, उनके प्यार में कहीं ना कहीं कमी आ गई। और इस पर जैसे कि लिखा है your love fills me with light. So वो एक डार्क पीरियड में है, डार्कनेस में है और वहाँ पर रोशनी सिर्फ आपका प्यार उन्हें दे रहा था। लेकिन बात यह है कि आप भी कब तक रोशनी देते हैं उन्हें या कब तक दे पाएंगे, कितना को कॉम्प्रोमाइज़ आप कर लेंगे उनके साथ, बिकॉज़ फिर एक वक्त आएगा कि आप भी उनकी डार्कनेस में मर्ज होते जाएंगे, यू नो, क्योंकि नेगेटिविटी जो होती है वो ज़्यादा हावी हो जाती है और बड़ा डिफ़िकल्ट एक जर्नी होती है। खैर उसकी हम डिटेल में नहीं जाएंगे, बट यही बात है कि आप कब तक कर लेते, यू नो। सो एक ना एक दिन आप दोनों को अलहदा होकर अपनी अपनी डायरेक्शन में जाना पड़ना था और वही आप लोग इस वक्त कर रहे हैं। आई फील अपनी अपनी जर्नी पर हैं, हील कर रहे हैं कुछ ना कुछ अपने अंदर। सो ये इंसान प्यार आपसे करते थे, प्यार था, लेकिन उतना नहीं था जितना आपने किया और इसी वजह से ये इंसान शायद आज आपके साथ नहीं है, क्योंकि अगर होते <clears throat> बहुत ज़्यादा इनको आपसे अनकंडीशनल डीप ट्रू लव था तो ये आपके लिए एफर्ट करते, कोई ना कोई फाइट करते इस कनेक्शन के लिए, आपको जाने ना देते।
बट एनी वे आई फील कि कोई ना कोई रीज़न है आपके पर्सन का इस तरह बिहेव करने का या आपकी ज़िंदगी से जाने का, जैसा मैंने कहा। लेट्स सी। सो इस पर लिखा है वेट। सो यहाँ पे पेशेंस का कार्ड आया था और अब वेट का आ गया है। सो मे बी आप अभी भी वेट कर रहे हैं या आपको आप करना चाहते हैं। Ask for help from others. So maybe आपको किसी से मशवरा करना चाहिए। आपके जो सिंसियर फ्रेंड्स हैं, मे बी आपके पर्सन भी मशवरा कर रहे हैं, मे बी ये इंसान आपका इंतज़ार कर रहे हैं, या ये इंसान समटाइम्स सोचते हैं कि काश आप उनका इंतज़ार करें जब तक वो अपनी सारी परेशानियों में से निकल आएँ। बट uh, ये टोटली आपकी फ्री विल है कि आप वेट करना चाहते हैं या नहीं। बट अगर आप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, आप देख सकते हैं थोड़ा टाइम देकर सिचुएशन को कि वो कैसे अनफोल्ड होती है, बट ग्रो करना ना छोड़ें साथ साथ, यू नो। सो अब हम आपके येस और नो क्वेश्चन पर आने लगे हैं। आप फोकस रखें अपने क्वेश्चन पर, हम देखते हैं कि आपका आंसर क्या है। साथ हम आपके लिए लेटर्स और नंबर्स देखेंगे। आपका नेम इनिशियल, आपके पार्टनर का, किसी का पूरा नाम भी आ सकता है। Life path number, oh it's a definitely, it's a big yes. So ये ग्रुप वन के लिए भी यही आया था। So it's a yes, it's a definitely yes. So अब हम लेटर्स और नंबर्स देखते हैं। हमारे पास है सिक्स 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 वन, फिर है हमारे पास फोर वाई, नंबर फोर्टीन किसी के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है, E N Z O zero भी कह सकते हैं आप इसको, X four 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 G A, number nine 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 C O eleven eleven, फिर है N P J D, next is B four W N G C Y J R O, zero भी कह सकते हैं आप इसको, O S G E U L, number two L X K V H eight N Z N and U. So ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए कैसे आपसे रेजोनेट करते हैं। और ये आपकी रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि किंग ऑफ पेंटिकल्स सेलेक्ट किया था, ये आपकी रीडिंग है और हम देखेंगे कि क्या आपके पर्सन आपसे सच्चा प्यार करते हैं या नहीं। Do they truly love you? So सबसे पहले हम आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी देखेंगे और सिक्स कार्ड्स होंगे आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी के लिए। सो लेट्स स्टार्ट आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी। सबसे पहले हमारे पास है डिफीट। सो मे बी आपको बड़ा डिफीटेड महसूस हो रहा है, आपको ऐसा लग रहा है जैसे आप हार गए हैं, चीज़ें बहुत क्लाउडी हैं, अनक्लियर है, सम, समझ नहीं पा रहे हैं आप चीज़ों को। क्लाउडेड जजमेंट भी हो सकती है। स्ट्रेंथ, आपको स्ट्रेंथ चाहिए। आप मे बी इंतज़ार कर रहे हैं अपने पार्टनर की कॉल का या टेक्स्ट का। And then we have innocence and miracle. So maybe आप ये सोच रहे हैं कि मैंने किसी का बुरा चाहा नहीं, किसी के साथ बुरा किया नहीं, I am innocent and still मेरी, मेरा मिरेकल कहाँ है, नहीं हो रहा मेरी ज़िंदगी में कोई भी miracle. I just need a miracle. Maybe आप ये सोच रहे हैं कि और मैं कितना अपने आप को मजबूत करूँ, यू नो, कितनी दफ़ा मुझे, मैंने, आ, मेरे साथ ये हुआ है, I don't know. ये बड़े स्पेसिफिक मैसेजेस आ रहे हैं। सो इस वक्त शायद आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं कॉल या टेक्स्ट, या फिर इंतज़ार कर रहे हैं कॉल या टेक्स्ट का अपने पर्सन के। सो हम ये देखते हैं कि क्या ये इंसान ट्रूली ट्रूली आपसे प्यार करते हैं या नहीं, क्या वो आपसे सच्चा प्यार करते हैं या नहीं, क्या है उनकी फीलिंग्स आपके लिए, क्या वो आपसे सच्चा प्यार करते हैं या नहीं। सो, हमारे पास है द एम्प्रेस, फिर है द टावर, द मैजिशियन। यस, आप लोग मैनिफेस्ट कर रहे हैं with the magician, justice, and maybe किसी को लिटरली जस्टिस चाहिए, and then two of swords. So यहाँ पर लीब्रा, जेमिनाई, एक्वेरियस है, पाइसीज, कैंसर, स्कॉर्पियो, ये स्टार साइंस हैं। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न भी आप ऐड कर लें। लेकिन मैं हमेशा आपसे कहती हूँ रिगार्डलेस ऑफ स्टार साइंस, अगर एनर्जी आपसे मैच होती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। स्टार साइंस को लेकर आपने परेशान नहीं होना। सो क्या ये इंसान ट्रूली ट्रूली आपसे प्यार करते हैं या नहीं?
I feel कि यहाँ पर रिस्पेक्ट का एलिमेंट है बहुत ज़्यादा। अभी हम आगे ऑरेकल से भी देखेंगे कि उन्हें आपसे प्यार है या नहीं, किस हद तक है प्यार। I do feel कि यहाँ पर ये इंसान थोड़े से कंफ्यूज्ड हैं, परेशान हैं अपनी फीलिंग्स के बारे में या डायरेक्शन के बारे में कि मुझे इस जर्नी पर चलना है या नहीं आपके साथ, ग्रुप थ्री के साथ। तो आप लोगों के दरमियान कोई टावर मोमेंट आया है, रिसेंटली आया है या पास्ट में आया है, आ, या यूँ कह लें कि ये कनेक्शन आपके लिए बड़ा अनएक्सपेक्टेड रहा है। सो ये इंसान आपके साथ you know fair होना चाहते हैं, ये इंसान आपके साथ बैलेंस करना चाहते हैं, बट they don't know कि कैसे, you know. And I also feel कि ये इंसान भी आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं, because ये आप लोगों की रीडिंग के सेंटर में द मैजिशियन कार्ड है हमारे पास। So they really want to make it work. वो चाहते हैं कि ये पार्टनरशिप वर्क करे किसी भी तरह, बैलेंस तरीके से, इक्वल तरीके से आप लोग चलें और वो आपके साथ इंसाफ फेयर चलना चाहते हैं। But for whatever reason उनके जहन में कोई कन्फ्यूजन है, कोई आ, परेशानी है कि मैं क्या करूँ, क्या किस डायरेक्शन में जाऊँ मैं। सो, आप उनके लिए हैं ये एम्प्रेस, चाहे आप मेल हो या फीमेल। आपकी पर्सनालिटी बहुत स्ट्रॉन्ग है, आपके पार्टनर की निस्बत आप ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं, ज़्यादा आपका एक्सपोजर है ज़िंदगी के बारे में, रिलेशनशिप्स के बारे में, एक्सपीरियंस आपका ज़िंदगी के मामलात में ज़्यादा है और आपके पर्सन का उतना एक्सपीरियंस नहीं है। सो, हो सकता है कि ये इंसान उतने मच्योर नहीं हैं जितने आप इमोशनली मच्योर हैं और ज़िंदगी के बारे में जैसा मैंने कहा कि एक्सपोजर आपका ज़्यादा है। सो, हो सकता है इस वजह से ये इंसान बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड हैं क्योंकि वो आपके लेवल पर नहीं आ पा रहे हैं और वो उस तरह से सोच नहीं पा रहे हैं, डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं, उस तरह से चल नहीं पा रहे हैं जिस तरह से आप कर सकते हैं बैलेंस करके, you know एक मैच्योरिटी का जो लेवल आपका है वो उस लेवल पर शायद नहीं सोच पा रहे हैं, ना कुछ कर पा रहे हैं। सो, शायद ये बात उन्हें कंफ्यूज करती है कि हम आगे कैसे चलेंगे, because they know कि उनमें काफ़ी सारी खामियां हैं, थोड़े इमेच्योर भी हैं, वो नहीं विल पावर उनकी इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है। सो, वो आपको डिसअपॉइंट करते हैं I feel, और वो नहीं करना चाहते, इस बारे में शायद वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं। सो I feel के जहाँ तक प्यार की बात है, I feel respect करते हैं ये इंसान। वो ये भी जानते हैं, ये भी सोचते हैं कि आप बहुत ज़्यादा प्यार डिज़र्व करते हैं, आप बहुत ज़्यादा लवेबल हैं, आप में कोई कमी नहीं है बिकॉज़ आपकी एम्प्रेस हैं, चाहे आप मेल हो या फीमेल, हर लिहाज से you know आप you are a wonderful person ये इंसान सोचते हैं, एक पावरफुल इंसान है, आप स्ट्रॉन्ग इंसान हैं। सो लेट्स सी ये इंसान और क्या आपके लिए फ़ील करते हैं, क्या ये आपसे प्यार करते हैं या नहीं। सो I do feel कि इस वक्त अगर आप लोग अकेले हैं, सेपरेशन में हैं, ये इंसान आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं, और शायद आप भी, बट आप लोगों के दरमियान बहुत ज़्यादा मुझे डिफरेंस नज़र आ रहा है, सोच का difference, age difference, I don't know, but आप लोगों के दरमियान बहुत ज़्यादा डिफरेंस है।
We have attachment and then we have the sun. So yes, ये इंसान आपकी कंपनी में बहुत ज़्यादा अच्छा महसूस करते हैं। दे रियली फील कि आप उनकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा हैप्पीनेस, जॉय लेकर आते हैं, बहुत ज़्यादा आपसे उनकी खुशी जुड़ी है, विच मीन्स कि प्यार है उन्हें आपसे। हो सकता है कि उनकी ज़िंदगी में कोई नेगेटिव अटैचमेंट है ऑलरेडी, हो सकता है कि ऑलरेडी वो मैरिड हैं, आ, इस वजह से शायद वो आपके साथ नहीं बढ़ पा रहे हैं आगे इस रिलेशनशिप में, आपके साथ इंसाफ नहीं कर सके वो, ये भी हो सकता है। बट ये बड़ा स्पेसिफिक मैसेज है। एंड आई ऑल्सो फील कि उन्हें आपसे भी अटैचमेंट है, not in a bad sense, यानी आपसे बहुत ज़्यादा अटैच्ड हैं ये इंसान, इनके इमोशंस, इनकी फीलिंग्स आपसे अटैच्ड हैं। सो क्लियरली आई फील कि यस, ये इंसान आपसे प्यार ज़रूर करते हैं, but let's see what more, कितना प्यार करते हैं आपसे, क्या फील करते हैं आपके लिए। <clears throat> सो हमारे पास है flexible and time for nap <clears throat> number 24। So I feel कि इस कनेक्शन में आपने बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ किए हैं, फ्लेक्सिबिलिटी सारी आपकी तरफ से आई है, आपके पर्सन उतना ज़्यादा उन्होंने नहीं किया, और जब भी किसी कॉम्प्रोमाइज़ की बात आती है तो वो डिटैच हो जाते हैं। जब किसी स्टैंड लेने की बात आती है, यू नो, फाइट करने की बात आती है, तो फिर वो डिटैच हो जाते हैं। सो उनका ये बिहेवियर शायद आप आपके जहन में ये क्वेश्चन लेकर आता है कि पता नहीं इस इंसान को प्यार है भी या नहीं। सो इसीलिए यहाँ पर डिफीट का कार्ड आया, जैसे आपको फील होता है डिफीटेड, क्योंकि ये इंसान कोई एफर्ट नहीं कर रहे हैं, कुछ कोई स्टैंड नहीं ले रहे हैं आपके लिए। सुपर स्पेसिफिक मैसेजेस हैं। सो प्यार होगा उनके दिल में आपके लिए, बट आई फील कि वो जो एफर्ट आप देखना चाहते हैं उनके एंड से, वो एफर्ट नहीं आ रही है, वो फ्लेक्सिबिलिटी, वो कॉम्प्रोमाइज़ यू नो वो नहीं करना चाह रहे हैं, नहीं कर रहे हैं। वो फिर डिटैच हो जाते हैं या फिर गायब हो जाते हैं आपकी ज़िंदगी से जब आप स्टैंड लेने की बात करते हैं, और ये बात आपको बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट करती है। सो, इसमें कोई शक नहीं कि आप उनकी ज़िंदगी में बड़ा जॉय, बड़ी हैप्पीनेस लेकर आते हैं, बट उनके एंड से कोई एफर्ट नहीं हो रही, कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हो रहा, कोई स्टैंड नहीं वो ले रहे। Let's see what more. So we have worth waiting for. So maybe ये इंसान चाहते हैं कि आप थोड़ा इंतज़ार करें जब वो कम्प्लीटली रेडी होंगे स्टैंड लेने के लिए, बैलेंस लाने के लिए, इंसाफ करने के लिए, बिकॉज दे फील कि आपके साथ केमिस्ट्री है, जो बॉन्ड है आपके साथ वो टूटना नहीं चाहिए, बिकॉज ये एक सिग्निफिकेंट बॉन्ड है, कनेक्शन है जिसे हमें खोना नहीं चाहिए, ख़राब नहीं करना चाहिए, हमें थोड़ा सा इंतज़ार करना चाहिए, डिवाइन टाइम का, राइट टाइम का वेट करना चाहिए। सो मे बी आपके पर्सन की नज़र में it's not the right time, इसलिए वो आपके आ, कोई बात करने पर, स्टैंड लेने पर, कोई एक्शन लेने पर डिटैच से हो जाते हैं।
because they feel कि it's not the right time. So maybe इंसान आपसे इंतज़ार मांगते हैं, पेशेंस टाइम मांगते हैं, और हो सकता है कि ऑलरेडी आप बहुत ज़्यादा पेशेंट रहे और आपने टाइम भी दिया, बट मे बी इंसान चाहते हैं कि इट्स इट्स नॉट इनफ, वो चाहते हैं थोड़ा और आप इंतज़ार कर लें, जहाँ पर आपने इतना ज़्यादा और किया वहाँ थोड़ा सा आप और कर लें, और कभी ज़ाया नहीं होगा आपका ये इंतज़ार, ये वक्त ज़ाया नहीं होगा। हमारे पास है demonstrate love, number 48, find out what is important to those you love and act on it. So ये इंसान um, उनके लिए ये मैटर करता है कि आपको क्या चीज़ पसंद है, क्या चीज़ नापसंद है। उनकी कोशिश होती है कि किसी ना किसी तरह वो कुछ बैलेंस ले आएँ, किसी ना किसी तरह चीज़ों को बैलेंस या इक्वल कर लें। And next is appreciate this moment, number 33 है इसका। Every situation is an opportunity to grow and find love. So I feel कि आपके साथ गुजरा हुआ हर मोमेंट उनके लिए इंपॉर्टेंट है, और जिस मोमेंट में आप दोनों साथ होते हैं दे रियली वांट कि आप दोनों इसे अप्रिशिएट करें और प्रॉब्लम्स के बारे में सोचकर उस मोमेंट को ज़ाया ना करें। सो बेसिकली आई फील कि ये इंसान they they want to live in the moment, और हो सकता है कि आप उनकी इस बात से बिल्कुल एग्री ना करते हों। आपके लिए प्लानिंग, फ्यूचर की बात करना, सोचना इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, बट ये इंसान they want to live in the moment, और वो चाहते हैं कि हम मोमेंट को एंजॉय करें, अप्रिशिएट करें जो लम्हे हमारे पास हैं, you know, because we don't know कि फ्यूचर में क्या है, यू नेवर नो। सो ये इंसान शायद बहुत ज़्यादा फ्यूचर की प्लानिंग, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल अप्रोच नहीं है शायद, और शायद ये आपके लिए एक डिसअपॉइंटमेंट है आपके पर्सन में कि उनकी अप्रोच बहुत ज़्यादा ज़िंदगी के बारे में प्रैक्टिकल नहीं है। They just want to live their life and they just want to live in the moment. But किसी हद तक ये सोच भी अच्छी है कि हमें हर मोमेंट अप्रिशिएट करना चाहिए, बिकॉज पास्ट गुजर गया, फ्यूचर का किसी को पता नहीं है। सो आई फील कि आपके पर्सन की ये एक थॉट पैटर्न है उनका कि we should live in the moment and appreciate the moment, you know. So ये इंसान प्यार आपसे करते हैं, बट आई डू फील कि आपके सोचने के तरीके बहुत डिफरेंट हैं। इस वजह से <clears throat> आपको लगता होगा कि पता नहीं उनके प्यार में कोई कमी है या कोई गड़बड़ है। आई फील कि गड़बड़ नहीं है, इट्स जस्ट कि आप दोनों का थॉट पैटर्न बहुत डिफरेंट है, आप दोनों एक दूसरे से बहुत डिफरेंट सोचते हैं। सो, इस पर लिखा है, when you pass from this world you take nothing with you but your soul and the memories you have shared with those you love. So ये जो थ्री डी मटीरियल है, चीज़ें हैं, ये सब यहीं रह जानी है। जब आप इस दुनिया से जाएंगे तो आप सिर्फ अपनी सोल लेकर जाएंगे और मेमोरीज़ जो आपने अपने लव्ड वंस के साथ शेयर किया ना। आई फील कि आपके पर्सन का यही मानना है कि हमारे ये चीज़ें, ये सब यहीं रह जाएगा, जो हम मोमेंट्स स्पेंड कर रहे हैं, जो मेमोरीज़ बना रहे हैं, बस यही इंपॉर्टेंट है हमारे लिए।
And then we have secret admirer. Someone has deeper feelings for you than they are letting on. So maybe ये इंसान बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव नहीं है, ये इंसान अपना प्यार राइट वे में या जैसे आप चाहते हैं उस तरह से एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं, और इसलिए भी आपको डाउट होता है कि पता नहीं इन्हें आपसे प्यार है या नहीं। बट ये इंसान आपसे प्यार करते हैं और उनकी फीलिंग्स काफ़ी डीप हैं आपके लिए, जो शायद उनसे एक्सप्लेन नहीं होती हैं, you know. So I feel कि जो मेन यहाँ पर एक चीज़ है, प्रॉब्लम है, वो ये है कि आप दोनों का सोचने का तरीका बहुत डिफरेंट है। बट फिर भी आप लोगों के दरमियान एक केमिस्ट्री है, एक बॉन्ड है जो बड़ा सिग्निफिकेंट है, जिसे ये इंसान खोना नहीं चाहते, जिसके लिए ये इंसान वेट करना चाहते हैं। सो, इस पर लिखा है no need to worry. So आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, डाउट्स को निकाल दें अपने दिल से and wait. Oh my god, worth waiting for का कार्ड आया और यहाँ पर आ गया wait and no need to worry. So फिर भी आपकी फ्री विल है, आप जो भी करना चाहें फ़ैसला, लेकिन I really feel कि जैसे इंसान चाहते हैं कि आप परेशान होना छोड़ दें और वेट करें पेशेंटली और इन्जॉय करें, अप्रिशिएट करें जो मोमेंट्स हैं उनको। <clears throat> Excuse me. So I feel कि आपके एंजल्स का भी आपके लिए मैसेज है कि अगर आप चाहें तो आप वेट कर लें थोड़ा सा और there is no need to worry. अब हम आपके येस और नो क्वेश्चन पर आने लगे हैं। आप फोकस रखें अपने क्वेश्चन पर और हम देखते हैं कि आपका आंसर क्या है। So let's start. सो साथ हम आपके लिए लेटर्स और नंबर्स देखेंगे। आपका नेम इनिशियल, आपके पर्सन का, किसी का पूरा नाम भी आ सकता है, life path number, house number, car number. So it's a try again. So फिर से ट्राई करते हैं, इसको सेंटर में कर लेते हैं पहले। I hope ये सेंटर हो जाए। Okay, so let's start. So हमारे पास है H S three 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 V Y Z two two L. It's a maybe, it's a 50-50 answer, it's a maybe. So फिर है हमारे पास M seven seven seven, next is G I M S G M N, number two O, इसको आप ज़ीरो भी कह सकते हैं, M K three M D D Z N P H, then we have B R J S D 8 M 3 3 3 J H H R J C A 6 6 6 R B and B. So ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए कैसे आपसे रेजोनेट करते हैं। और ये आपकी रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो जाते जाते मेरी हमेशा आपके लिए दुआ होती है कि आप अपनी ज़िंदगी में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.